राम राम जी, कैसे हो आप सब? आप सबका आपके अपने channel village life with Seema में स्वागत है। तो आज है दिन शुक्रवार और इस टाइम पे सुबह के साढ़े सात हो चुके हैं। तो बच्चे हो लिए स्कूल के लिए तैयार दोनों, अब ये जाएंगे स्कूल में। छुट्टी नहीं हुई अभी तक, स्कूल जाएगा। अच्छा, पानी नहीं है स्कूल में, हैं? इसमें ज़रूरी है बैग में बोझ करके ले जाना।
राम राम जी, कैसे हो आप सब? Bye mummy.
अच्छे से कर।
बाय। दादा।
चलो। तो बच्चे चले गए हैं स्कूल और मेरी माँ लग गई है अपने काम पे, मैं आ गई हूँ ऊपर। तो यहाँ पे सबसे पहले लगाऊंगी मैं मशीन, क्योंकि साथ में कपड़े धुलते रहेंगे और साथ में अपना जो बाकी का काम है वो हो जाएगा। कपड़े तो मैंने बुधवार में भी धोए थे, लेकिन उस दिन ना दो सूट मेरे रह गए थे, मेरी माँ काका के कपड़े रह गए थे, एक बेडशीट रह गई थी और एक एक जोड़ी कपड़े वैसे हो गए हमारे। कुछ बेडशीट उतारनी थी, कपड़े तो हो ही जाते हैं, चाहे दो चार जोड़ी कपड़े हो मशीन लगाएं, लेकिन बाद में हम ढूंढ लेते हैं इधर उधर से। आज भी इतने सारे कपड़े हो गए थे, एक बेडशीट तो फिर भी रह गई। तो यहाँ पे ये जो सर्फ का डिब्बा है वो खाली हो रखा था, तो इसमें मैंने डिब्बे में जो सर्फ है वो डाल दिया और अभी मंगवाया था ये पैकेट मैंने और ख़त्म भी हो गया। तो बहुत ज़्यादा लगता है क्योंकि अब तो कपड़े बहुत ज़्यादा धुलते हैं, मतलब एक या दो दिन का गैप मुश्किल से होता है और बहुत सारे कपड़े हो जाते हैं। तो यहाँ पे अब आ गई हूँ मैं अंदर, तो जो ये चादर है ये तह लगा करके रख दूँगी और जो बेडशीट है वो भी चेंज करनी है, क्योंकि ना सारी बेडशीट मेरे पास ये लाइट कलर की है, लाइट पिंक हो गया, वाइट हो गया, ज़्यादातर वाइट या लाइट पिंक, बस दो ही कलर हैं और है ही नहीं। तो ये जल्दी मैली दिखना शुरू हो जाती है। तो अब यहाँ पे ये जो बेडशीट है वो भी उतार दूंगी और ये जो मैट्रेस कवर है इसको अच्छे से सेट कर दूंगी। और मैं ना काफ़ी दिनों से सोच रही थी कि एक क्वेश्चन आंसर वीडियो बनाऊं या फिर आप लोगों के जो कमेंट हैं वो मैं रीड करूं व्लॉग में नाम के साथ में। कई दिन हो गए, कई दिन क्या मेरे को दो महीने हो गए लगभग सोचते सोचते, पर मैं कर ही नहीं पाई थी। तो आज मैंने सोचा कि चलो आज की वीडियो पे जो भी आप कमेंट करोगे सबके कमेंट रीड किए जाएंगे और जो भी आप सवाल पूछोगे सबके सवाल का आंसर दिया जाएगा, ठीक है, नाम के साथ में। तो भाई आज की वीडियो पे कमेंट कर देना, क्योंकि क्या होता है ना कई बार आते हैं कमेंट इस टाइप के, लेकिन मैं सोचती हूँ कि भाई कल की वीडियो में मैं, अ, बोलूँगी, लेकिन वही बात है याद ही नहीं रहता भाई आप लोगों ने क्या पूछा था, तो फिर मैं बोल ही नहीं पाती। तो आज की वीडियो पे कमेंट कर देना, ठीक है। तो बेडशीट मैंने सेट कर दी थी, अब यहाँ पे जो झूला है वो भी अच्छे से सेट कर दिया है।
राम राम जी, सारियां की हाथ जोड़ के मैं क्यों आवा हाँ।
देखा नहीं तो काम सीमा कपड़े धोवा है।
और यहाँ पे मेरी माँ भैंस लेकर के आ गई है बाहर प्लाट में से, अब जल्दी ले आते हैं क्योंकि गर्मी बहुत तेज़ होती है ना तो साढ़े आठ, पता नहीं साढ़े आठ आठ मतलब तभी ले आते हैं थोड़ी देर बाद ही, आठ बजे के करीब का ये टाइम होगा। मशीन ही मैंने लगाई थी बच्चों के जाने के बाद तो आठ बजे के आसपास का ही टाइम है। और यहाँ पे अब मैं लगाऊँगी कपड़ों की तय। ये जो कपड़े हैं वो मैंने बुधवार में धुले थे, कल मैं इनकी तय नहीं लगा पाई थी क्योंकि काम और बहुत सारे हो जाते हैं। हाँ कल मैंने प्रेस का काम किया था वही तो यहाँ पे कुछ कपड़े जो प्रेस करके रखे हुए हैं, जो अलमारी में नहीं रखे थे, उन कपड़ों को मैं अलमारी में रख दूँगी और जो कपड़े तय लगा करके रखने हैं वो तय लगा दूँगी। और कुछ जैसे बेडशीट वगैरह है जो धोई थी वो मुझे इस दीवान में रखनी है, बैग वगैरह थे वो मैं दीवान में रख दूँगी। तो यहाँ पे मौसी आई हुई है तो साथ में बातें कर रही हूँ और साथ में जो कपड़ों की तय लगा रही हूँ। और इस तरह से ना हमारा काम जल्दी बन जाता है, मतलब पता नहीं चलता, बोरियत नहीं आती। खासकर से जब मैं प्रेस करती हूँ और कपड़ों की तय लगाती हूँ उस टाइम पे मुझे बहुत ज़्यादा आलस आता है दो काम करते टाइम। तो यहाँ पे जो कपड़े हैं वो मेरे धुल गए थे एक चक्कर, तो इन कपड़ों को मैं दो तीन बार पानी में से खंगाल करके और फिर मशीन में डालूँगी और फिर मशीन में पानी चला देती हूँ, क्योंकि अगर अकेला मशीन में मैं इनको धुलूँ ना तो मेरे को संतुष्टि नहीं मिलती। जैसे तीन बार बाल्टी में से निकालने के बाद थोड़ा बहुत ही रहता वो मैं पानी चला देती हूँ बाद में, तो बस फिर साथ में ही ड्रायर हो जाते हैं। और इस तरह से हमारा जो काम है ना वो जल्दी निमट जाता है, क्योंकि साथ में बाकी काम होता रहेगा, साथ में मशीन में कपड़े धुलते रहेंगे। अगर मैं शाम के टाइम पे लगाती हूँ ना तो फिर सारा टाइम वैसे ही चला जाता है, शाम के टाइम पे भी हम कुछ नहीं कर पाते। तो अब ये है कि सुबह के टाइम पे मैं कपड़े धुला करूँगी। और यहाँ पे मेरी माँ बना कर लेकर के आई चाय, मेरे काका के लिए बनाई होगी तो हम दोनों के लिए भी बना कर लेकर के आ गई। तो फिर मैंने सोचा कि चलो थोड़े से पॉपकॉर्न है ना वो बना लेते हैं। और चाय पीने के बाद अब यहाँ पे जो कपड़े हैं वो दो जोड़ी जो कपड़े हैं वो मेरे धुल चुके हैं, दो जोड़ी बोल रही हूँ सॉरी, दो चक्कर कपड़े धुल चुके हैं। तो यहाँ पे जो रस्सी है और दीवार है उसको अच्छे से साफ़ कर लिया है और अब यहाँ पे जो कपड़े हैं वो सुखा दूँगी। उसके बाद और वही इस गर्मी में तो ना सुबह सुबह अगर जल्दी काम निमट जाए तो ठीक है, लेकिन मेरा काम लेट हो ही जाता है क्योंकि वीडियो के चक्कर में हो जाता है। रात में मैं सोचती हूँ करने का, जैसे आज की वीडियो में सो सो गई थी रात में करके, पर वही है फिर सुबह मैं वो थंबनेल टाइटल वगैरह छोड़ देती हूँ, रंगीला की वीडियो हो जाती है, शॉर्ट का भी फिर हो ही जाता है कि भाई एक दो शॉर्ट भी डाल दें, तो फिर लेट हो ही जाता है काम धीरे धीरे। तो गर्मी बहुत ज़्यादा लगती है, खासकर से जब बाहर कुछ झाड़ू वगैरह लगाती हूँ, पोछा लगाती हूँ, जैसे कपड़े वगैरह सुखाने पड़ते हैं। अंदर अंदर का तो कर लेते हैं, अंदर के काम में तो कोई इतनी दिक्कत नहीं होती, लेकिन अब कोशिश किया करूँगी क्योंकि आराध्या की भी छुट्टियाँ हो जाएंगी तो थोड़ी बहुत हेल्प ये कर देती है कि जल्दी से अपना जो काम है ना वो सुबह के टाइम पे निपटा दूँ और बाकी काम अपना बाद में करें। तो यहाँ पे जो बर्तन हैं वो भी मैंने साफ़ कर दिए हैं, बस धुल ही गए हैं। और बर्तन साफ़ करने के बाद आ गई हूँ मैं बेडरूम में झाड़ू लगाने के लिए, क्योंकि झाड़ू मेरी यहीं से शुरू होती है और पोछा होता है ड्राइंग रूम से शुरू।
तो झाड़ू मैंने लगा दी है और अब लगा दूंगी पोछा। पोछा आज मैं वाइपर के साथ ही लगा रही हूँ, क्योंकि अगर मुझे जल्दबाजी में लगाना होता है ना, फिर मन नहीं कर रहा होता या कम गंदा होता है, तो उस दिन मैं वाइपर के साथ ही लगा देती हूँ, क्योंकि इससे बहुत जल्दी लग जाता है। और मेरे को तो अच्छा भी इसी के साथ लगता है, मतलब जो मैंने मंगवा रखा ना उसके साथ काफ़ी टाइम लग जाता है।
राम राम जी, कैसे हो आप सब? आप सबका आपके अपने channel villagelife with seema में स्वागत है। तो और इस टाइम पे शाम के पाँच बज चुके हैं, अभी चलेंगे नीचे, पहले जो दूध है वो निकालना है, उसके बाद फिर अपना जो बाकी का काम है वो देखेंगे, ठीक है। तो फिर मैंने सोचा कि चलो एक बार यहाँ से अपना जो ब्लॉग है ना वो स्टार्ट कर लेते हैं। और धूप पाँच बजे भी धूप इतनी तेज़ है, बहुत ही ज़्यादा, हम्म, बिल्कुल जो तेज़ वाली धूप होती है ना वो है इस टाइम पे भी।
और यहाँ पे मिलान लग रही है मेरी वहाँ साठ, मैं आगे इब निकालेंगे दूध और आज दूध निकालेंगे प्रधान जी, है ना। बफेलो मिल्किंग दिखाओगे आपने। और मेरी माँ ने आदेश दे दिया है कि बाल्टी ले आ और पिड्डा भी लिया, अग्नि में बैठ जाएगी। <laughs> और क्या पहला उड़ जाया करते नहीं जब मैं छोटे छोटे थे, मैस पे बैठ कर जाया करते। अरे एक मैस बैच ली जो करो खागड़ बैठ जाता सोरठ में।
तो आज काफ़ी टाइम बाद जो दूध निकालने का काम है ना वो किया। मेरे काका निकालते हैं तो इसलिए मैं कम ही आती हूँ उस टाइम पे नीचे। अगर मेरी माँ निकाले फिर तो एक आध बार ये कि बीच में जैसे निकाल भी लूँ, तो आज भी बोलना पड़ा। और मेरे काका को ये होता है कि बस जल्दी बस टाइम हो गया ना तो निकाल निकूल के अपने काम से फ्री होने की रवा है, क्योंकि उसके बाद फिर मेरे काका को भैंस लेकर के जानी होती है बाहर प्लाट में दूध निकालने के बाद। तो आज एक की तो मेरे काका ने निकाल दी थी और अब जो दूसरी भैंस है उसकी मैं निकाल रही हूँ। काम तो बहुत सारा हो जाता है, लेकिन वही होता है कि अब तो उस टाइम मैं ऊपर हूँ, ज़्यादातर जो भैंसों का काम होता है। अब जैसे मेरे को ये है कि भाई हाँ मक्खन निकालते टाइम की बनानी है, या जैसे घी को मक्खन से घी बनाते हैं हम, घी ताया करा उसकी बनानी है, तो ये क्लिप आजकल मैं मिस कर रही हूँ, मैं बना ही नहीं पाती। अगर स्पेशली बोलना पड़ता है मेरी माँ को, वरना मेरी माँ को भी जल्दबाजी इतनी होती है। अ, जब मैं आती हूँ ना तब मेरे को बना हुआ ही मिलता है वो काम। तो अब जल्दी हम एक जो नया घर है वो बनाएंगे और वहाँ पे फिर सारी एडजस्टमेंट करेंगे अच्छे से, भैंसों की भी होगी और हमारा भी जो रहने का सिस्टम है वो होगा। तो अभी छुट्टियों में ही सोच रहे हैं बनाने का, तो देखते हैं। लेकिन मेरे काका का ये है कि मेरे काका से थोड़ा सा डर लगता है, ऊपर वाला भी हमने बनवाया था ना तो तब बस हमें ही पता है। तो यहाँ पे मेरे काका ने खोल दी है भैंस प्लाट के लिए।
और यहाँ पर प्रधान जी ने कढोनी ठैली, वाह भी प्रधान जी चक देगा हमने।
मलाई की क्लिप है।
और कढोनी में देख लियो आप, बिल्कुल गाढ़ी मलाई, कापण वर्गी मलाई है। नहीं प्रधान जी बात।
वाह जी वाह। बाकी इतना ताता दूध पी इसका दिखा दे पी का लायक इसका मुँह। देखी जाएगी। वाह भी प्रधान जी पूरा ताता उबलदा होया दूध पी रही है।
तो इस टाइम पे हो गए हैं शाम के साढ़े सात और बस इब तीन चार जो रील है वो बनाई थी, पसीने आ गए हैं बिल्कुल, क्योंकि एक तो ये कपड़े इसे हैं, इनमें वैसे जी दुखी हो जाए गर्मी में। तो मैं खाऊँगी कुल्फ़ी बैठ के, मास्टर जी लेके आए थे स्कूल में आते टाइम पे, लेकिन उस टाइम पे मैं सुती थी और फिर बस मैंने नू होगी, मैं कहा जल्दी तो उठ के नहा के सिर धो के, नहा तो ली थी मैं सवेरे पर सिर को नहीं धोया था, तो सिर धोने की मारी फिर दोबारा तो फिर नहाई और तैयार होके दूध निकालने का टाइम हो गया था, तो वह क्लिप निकलवानी थी दूध वाली, मतलब शॉर्ट बनाने जी कर रहा था मेरा दूध निकालते टाइम पे। और उसके बाद फिर जो आज शाम में वीडियो गई है वह शूट करनी थी, उसमें भी फिर टाइम लग जावा है और अपलोड वगैरह की। उसके बाद इब शॉर्ट बनाई है और इब टाइम लग गया, मतलब कुल्फ़ी खाने का भी टाइम इब लग गया है, तो टाइम मेरे को नहीं लग रहा था। और मास्टर जी चले गए हैं बच्चा न लेन, तो ये बच्चा न ले आवेंगे और उसके बाद फिर अपना जो खाना पीना है वो करांगे।
तो वही उसके बाद कोई क्लिप निकाली नहीं थी रात में। और इबिया है सवेरे की क्लिप, यानी आज की शनिवार है। और यहाँ पे मेरी माँ लावेगी रई, तो यहाँ पे जो पहले दही है वो निकाल लेंगे। दही बाकी तो और कोई को नहीं खाता, मतलब मास्टर जी खा लिया करें कभी कभार, या फिर मेरे काका के लिए रखा करें। और व्लॉग का ये है, अगर हम डेली बनाए जावा तो सही है, आदत पड़ी रहे है। अगर हमने दो तीन दिन भी बीच में छोड़ दिया ना, या नहीं बनाया, या हमारे पास पहले के व्लॉग रखे हैं, तो ही दिक्कत माच जावा है। क्योंकि सोमवार ना हम आए थे रात में, तो मंगलवार, बुधवार, वीरवार <laughs> और शुक्रवार का भी आधा दिन, तो लगभग तीन दिन तो हमने कोई व्लॉग बनाया ही नहीं, तीन चार दिन बीच में। तो आज क्लिप काटी हैं क्योंकि पहले वो चल रहे थे वहाँ पे खाटू श्याम गए थे, फिर जो लड्डू बनाए थे वो व्लॉग भी खाटू श्याम जाने पहले का था, रखा था। फिर एक वो जो मास्टर जी बना के ला रहे थे सुमन के गए थे मिलन मौसी ने, तो वहाँ का था। तो इस करके थोड़ी सी ना शरीर ने फिर काली सी आने लग जाए है व्लॉग बनाते हुए। तो यो है भाई आदत पड़ी रहे तो ठीक है, वरना देखो यो काम भी इतना मुश्किल है, बहुत आसान लगा है भाई अपने क्लिप निकाली जोड़ी वॉइस ओवर कर दी, पर इस बदली भी नुआन लग जावा है कि ना ही कुकर करांगे, कई दिन हो गए जी सा उतर जावा है। पर भाई करना पड़ेगा, जो सा काम अपना है ना, जी तारे के काम चल रहा है। और कुछ मेरा ये तो जमाए जी उतर जा जावा है व्लॉगिंग ते बिरानी क्यों, मतलब वो हो गया जो चीज़ पहले होया करती ना वो रही ही नहीं है, और ये सिस्टम होने लग गया यूट्यूब पर भी, तो उस करके भी नहीं हो गया रूटीन व्लॉग ख़त्म से हो गए। क्योंकि मैं खुद जिन्हें देख के लागी थी या जिन्हें मैं देखा कर दी उस टाइम पे उनके लाख लाख व्यूज आया करते, रूटीन व्लॉग पर लाख लाख व्यूज आया करते। अब वे लाख वाले भी बेचारे पंद्रह बीस पर टक रहे हैं, क्योंकि रूटीन व्लॉग हो गए बिल्कुल ख़त्म। काम तो अब कोई दिखाता ही नहीं, बस आपस में ये है वो है फलान है ढिमकाना, पता ही आप लोगों को क्या चल रहा है। और ख़ासकर से हमारे हरियाणा में तो बहुत ज़्यादा, यहाँ पे तो रूटीन व्लॉग रहे ही नहीं। तो इस करके धीरे धीरे रूटीन व्लॉग की तरफ रुझान लोगों का कम हो गया है। भाई अब जो दूसरी टाइप के व्लॉग हैं वो हमारे बस की बात नहीं है। तो बस ये है कि जैसे तैसे बनते रहेंगे, अपना बनाते रहेंगे तब तक। बाकी कोई ख़ास क्रेज नहीं रहा मेरे को अब इन चीज़ों का जितना था पहले। लेकिन ये है कि जब तक आप लोगों का प्यार मिल रहा है ठीक है। तो मक्खन निकाल दिया है मेरी माँ ने, खा लो आप लोग भी फ्रेश मक्खन। और किसा लगा व्लॉग ज़रूर बताइए भाई कमेंट करके। वीडियो पसंद आई वीडियो ने लाइक कर दो और चैनल ने सब्सक्राइब कर दो। Bye bye, take care.